जैहिन दोस्तो केरे पॉइंट प्रिवार में आप सब्सक्राइब के लिए तो दोस्तो अगर आप लोग यहाँ पर पूरी लिसेंट जिकी का निचोर स्टार्ट किया है तो दोस्तो आज हम आप लोग के लिए यहाँ पर पहली वीडियो लेकर आए जिसके अंदर हमने आपको वेरी वेरी इंपोर्टन के लिए तो दोस्तो अगर आप लोग यहाँ पर अग्जाम की तियारी करना चाहते हैं तो दोस्तो जल्दी जल्दे हमाँ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा सार्ट के लिए बैल आइकन को प्रिस करें ताकि आपको परते क्लास का नोर्फिकेशन म सभी एक्जाम के लिए यह क्लास टार्ट कर रहे हैं तो दोस्तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे शार्ट के लिए बैल आईकन को प्रिस करें ताकि परते क्लास का नोर्फिकेशन आप लोग हो तक पहुंचता रहे हैं और आप लोग अपनी ग्जाम के पर ते क्यूशन का आशेर देने के लिए आपको पांच से किन्डर कर चानल को सब्सक्राइब जूट गरीगा ठिके तो चली tap करते हैं तो चली देखते हैं आज का पहला कूशन पहला कूशन दयनंद सरस्वती का मूल नाम क्या था तो देखिए द्रयन सरस्वति का मूल नाम क्या था? मूल संकर, option B यहाँ पर right answer होगा, अगला question है, आरे समाज को किसने भारती सांती का जनम दाता कहा था? तो देखिए किसने कहा था? वेलेंटाइन सिरोल ने कहा था? आरे समाज के भारती सांती का जनम दाता कहा गया है, वेल सही answer होगा, पार्टली पुत्र, option C, आपका सही answer हो जाएगा, next देखिए, 14 महाजन पदों की सूची किसमे सम्मेलित है? तो देखिए किसमे सम्मेलित है? सही answer होगा, अंगूतर निकाए, option A, आपका सही हो जाएगा, next देखिए, राज्य सभाग की पर्तम महिला महा सचिव क दूर दर्शन दवारा प्रायोचित, पहला दारावाईक सेरियल कोन सा था? सही answer होगा, हम लोग, option C, next देखिए, 1867 की विद्रों किसमें, ब्रेटिश पर्दान मंतरी कोन था? सही answer होगा, लॉड पॉंसिटरन, option B, आपका सही हो जाएगा, अगला question है, सूर्य हमारे सोर का केंदर है, इसे किसी ने पर्ति पादित क्या था? सही answer होगा, कोपरनिक्स, option A, कोपरनिक्स की दवारा का गया है, सोरी है, हमारे सोर मंगल का केंदर है, अगला question है, नियोंतम नगरी करत राज्य है, कोन सा है? सही answer होगा, हमाचल पर्दिश, option B, आपका राइट हो नेक्स देखी, बारत में नहरों का सबसे बड़ा जाल निर्मान के लिए कोन विख्या थे? सही answer होगा, फिरोजसा तुगला, नेहरों का सबसे बड़ा जाल निर्मान जो है, वो फिरोजसा तुगला क्लिक्स के दवारा क्या गया था? option D, आपका, सही रहेगा, नेक्स नेक्स देखी, भारत का मैक्या वेली किसे कहा जाता है? भारत का मैक्या वेली कहा जाता है, चान एक्के को, option B, आपका, सही होगा, अगला क्यूशन है, भारत में सरवादिक सुद सरण सिखे, किसने परचलित किये? किसने किये थे? कुशान वन्स ने, option C, आपका सिज़ेग ने, option A, आपका सही होगा, next देखी, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ने किया, तो प्लेज वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए, अपने फ्रेंट से आथ, राजताव सिधान किस्ता आपना करने वाला पहला सासक कोन था? कोन था? बलबन, राजताव सिधान किस्त अपना करने वाला पहला सासक था, बलबन, option D, आपका सही होगा, next देखी, विक्टोरिया जल परपात का समंद किस नदी से है, सही आंसर होगा, जांबे जी नदी, option A, next देखी, भारत के एक अरव्य सिसु का नाम क्या है, तो क्या नाम है, आस्था, option B, आपका सही होजएग भारत के एक अरव्य सिसु का नाम क्या है, आस्था, next देखी, पोर्ट बलेयर कहां पर स्थित है, पोर्ट बलेयर कहां स्थित है, देखीगा, दक्सिन अंदमान में, option C, आपका सही होगा, अगला question है, ग्रू मुखी लिपी किस ग्रू ने विक्षित की थी, तो सही आंसर हो ग्रू अंगद ने, ठीक है, ग्रू मुखी लिपी जो है, वो ग्रू अंगद के दिवारा विक्षित की गई थी, option D आपका right होगा, next देखी, भारती संग के अंतरगत, किस राज्य को मिलाने का अधिकार, किसको प्राप्त है, किसी भी राज्य को मिलाने का भारत के अंदर, किसको प्राप्त है ये अधिकार, तो देखी, किसको संसद को, option D आपका सेज़ेगा, किसी भी राज्य को भारती संग के अंतरगत सामिल करना, संसद को अधिकार प्राप्त है, next देखी, किंदर राज्य संबंद, किस अनुसुची के अंतरगत वर्णित है, तो देखी, सही संबंदित अनुचेद कोन सा है, अनुचेद 25, आर्टिकल 25 जो है, वो ध्रम की संबंदता से संबंदित है, option C आपका साही होगा, next देखी, अमीर खुश्रोकिन दो भासाओं का विद्वान था, तो देखी, साही आंसरो का हिंदी और फार्सी, option D आपे, right आंसरो का, next देख अमद मिर्म कासिम ने सिंद पर विजय प्राफ कर ले थी, 712 P में, अगला क्यूक्शन है, अर्जून पुरुश्कार जीतने वाली पर्थम भारती महिला कोन थी, साही आंसरो का, एन लंस्टेन, पहली महिला थी, भारती महिला थी, जिसने अर्जून पुरुश्कार जीता उप्शन B आपका सही आंसर होगा, नेक्स देखी, अर्जून पुरुश्कार जीतने वाला पर्थम भारती क्रिकेटर कोन है, तो देखी, सही आंसर होगा, सल्लिम दुर्राणी, उप्शन A आपका सही होजएगा, सल्लिम दुर्राणी जो है, पहले भारती क्रिकेटर जिन अर्जुन पुर्शकार जीता था अगला क्यूशन है डेट हीट सबद की स्खेल से सम्बन दीते डेट हीट सबद जो है वो सम्बन दीता है गुड़ दोड से ओप्शन डे आपका सही होगा नेक्स देखी चमतकारी सचेन पुस्टक के लेकर कौन है कोन है लोकेस ठाल ओप्शन C आपका सही होगा नेक्स देखी मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलारी को कहा जाता है तो देखीए मैसूर एक्सप्रेस किस क्रिकेट खिलारी को कहा जाता है सही आंसूर का स्रीनात ओप्शन D आपका सही होगा स्रीनाथ को क्या कहा गया है मैसूर एक्स्प्रेस इनका उपनाम दिया गया है अगला क्यूशन है बंकर सबद किस खेल से सम्बनित है बंकर सबद किस खेल से सम्बनित है पोलो से option C आपका सही होगा अगला क्यूशन है बारत में मुगल सत्ता की स्थापना किस लड़ाई के बाद हुई थी तो देखें किस लड़ाई के बाद पानिपत की पहले लड़ाई के बाद option A आपका सही अंसर होगा पानिपत की पहले लड़ाई के बाद भारत में मुगल स्थाप स्थापित की गई थी उप्शन A सहयोगा नेक्स देखिए जहांगिर के दरबार में जेम्स पर्थम का राजदूद कौन था कौन था सर टोमश्रो जो है जहांगिर के दरबार में जेम्स पर्थम के राजदूद बनकर आये थे option A आपका सायोगा सर तो मसरो next देखिए का इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू किसे कहा जाता है इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू किसको कहा जाता है राजपुत राज़ाधन को option D आपका सायोजेगा राजपुत राज़ाधन को इसलाम का सबसे बड़ा सत्रू बतलाये गए है अगला क्यूश्चन है ओरंग जेब ने बीजापूर पर कब विजय प्राप्त की थी? ओरंग जेब ने बीजापूर पर विजय कब प्राप्त की थी? 1686 में option C आपका सही हो जाएगा अगला क्यूश्चन है किस मुगल समराट के साथ संकाल में उपनी सद का फार्शी में अनुवाद हुआ था? तो देखिए किस के काल में? साजाहा के काल में option C आपका सही हो जाएगा साजाहा के काल में उपनी सदों का फार्शी में अनुवाद किया गया था और ये कौन थे मुगल समराट थे आपको पता होना चाहिए अगला क्यूशन है जिमनास्टिक खेल में परतेक पक्स में कितने खिलाड़ी होते हैं सही आंशरों का आठ ओप्शन C आपका सही हो जाएगा नेक्स देखी एर फोर्स फ्लाइंग कोलेज कहां पर स्तित है एर फोर्स फ्लाइंग कोलेज कहां पर देखी जोधपुर में ओप्शन B आपका सही आंशरों का जोधपुर नेक्स देखी केंद्रिय परियावर्ण इंजिनरिंग अनुसंधान सनस्तान कहां है केंद्रिय परिय जिसने दक्षिन भारत को प्राजित करने का प्रियास किया। दिल्ली का पर्थम सुल्तान कौन था जिसने दक्षिन भारत को प्राजित करने का प्रियास किया। कौन था सही आंशरों का अलाउदिन खिल जी। ओप्षिन डी आपका सही रहेगा। नेक्स देखिए भोतिक वादी दर्शन के परवर्टक कौन थे चारवा उप्शन ए आपका सही रहेगा अगला question है व्यास नदी का प्राचिन नाम क्या था विपासा उप्शन सी सही आंशर होगा next देखिए सिरी नगर की स्तापना किसने की थी किसने की थी असोक ने राजा असोक के दवारा सिरी नगर की स्तापना की गई option A आपका सही होगा अगर आपने friends अभी तक वीडियो को like ने कह तो प्लीज वीडियो को like करिए जो भी नए है चैनल को subscribe करिए तिकर विक्रमा दित्ति के बाद कुमार पर्थन को भीठाया गया था नेक्स देखी भारती सिक्षा का मेगना कार्टा कीसी कहा जाता है वुड़ डिसपैच को अगला क्यूश्यन है गदर पार्टी की स्थापना कभ हुई थी कभ देखिगा 1913 में Option B, आपका सही हो जाएगा, 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की गई. अगला question है, साबर मती आसरम की स्थापना की गई? साबर मती आसरम की स्थापना की गई थी कब? 1916 में. Option C, आपका सही हो जाएगा, 1916 में साबर मती आसरम की स्थापना की गई. अगला question है गांधी जी ने सबर्मती से दांडी की जात्रा कितने समर्थकों के साथ की तो देखिए सब्थ वर्षिय यूद का प्रारम कब हुआ था तो देखिए कब हुआ था सब्थ वर्षिय यूद का प्रारम कब हुआ था Next देखी सबसे अधिक लंबा दिन और रात किस क्षुएर पर होता है? सबसे अधिक लंबा दिन और रात, जो हो का हांपर होती है? सही आंसर होगा, सुक्र ग्र्ये पर Option भी आपका सही होज़गा, सुक्र ग्रे को पर्थवी की भेन जुड़वा भेहन कहा जाता है पर्थवी की ठीक है तो आपको पता हना चाहिए सभी है अगला क्यूशन है क्रिशन देव राय किसके समकालें थे बाबर की option A बाबर आपका सही होगा अगला क्यूशन है पूरव का मोती किसे कहा जाते है किसको सिरिलंका को option D आपका सही होगा next देखी शुन्डा गर्थ किस महासागर में स्थित है शुन्डा गर्थ किस महासागर में स्थित है हिंद महासागर में option A आपका सही होगा हिंद महासागर अगला क्यूशन है रोजगार गारंटी योजना का परारम कब से किया गया रोजगार गारंटी योजना का प्रारम कभी से किया गया दो फरवरी 2006 option C आपका सही होगा दो फरवरी 2006 next देखी वरमी कल्चर किसे समदित है केच्वा पालन से option C आपका सही होगा केच्वा पालन अगला question है पोन रूप से देश का पहला भारती बैंक कोण सा था ये important question आचुका है आप लोगों के लिए जो banking की तयारी कर रहे है उनके लिए अच्छा question है तो देखी पोन रूप से देश का पहला भारती बैंक कोण सा था PNB, पंजाब नेशनल बैंक देखी चेन नहीं के अंदर option D आपका से देखा चेन नहीं अगला question है अमेरिका कब सवतंतर हुआ था अमेरिका कब सवतंतर हुआ था सही आंसरों का सत्रेशो चेतर में option B आपका सही हो जाएगा next देखी admission D आपका से जगा सबसे ओधिक जोई है अगला question है डिवाइन कॉमेडी के रचनाकार कोन है option C आपका सही आंसर होगा अगला question है औक्सपोड विश्व विधाले की स्थापना कब हुई थी घ्यारसो अडशेट में option b आपका सही आपका ग्यारासो ऐटसर next δीखी Pakistan के पर्थम परधानमंत्री कौन थे पाकिस्तान के पर्थम परधानमंत्री थे कोन लिया कतली खान option a आपका सही आपका next दीखी जिंदा पिर के रूप में कौन विख्याद था जिन्दा पीर के रूप में कोण विख्या था, औरंग जेब, उप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, हिंदों से याद रख कर लिया जाता, मुसलमानों से याद रख कर लिया जाता, तो वो कर जोता था, यातरी कर बोलते थे उसको और वो बंद केया था, अकबर ने, लिंगायत संपर्दाय के संस्थापक कौन थे वासव, option B आपका से ओज़ेगा वासव यापे, right answer, next देखते हैं गला क्योचिविशन, हिंदू मासभा के संस्थापक कोन थे, हिंदू मासभा के संस्थापक कोन, मदन मोहन माल भी, option D आपका से ओज़ेगा, next देखिए, अमेरिका के पर्थम उपराश्च पती रह चुके हैं अगला question है, विश्व की पर्थम महिला राष्टपती कौन थी, विश्व की पर्थम महिला राष्टपती कौन थी, तो देखिए इसका सही हो जाएगा, मारिया इसाबेल पेरो, option C आपका सही हो जाएगा, मारिया इसाबेल पेरो जो है, विश्व की पहली महिला राष्टपती अगला question है अगला question देखिए राष्टी जंडा अपनाने वाला पर्थम देश कोन सा है तो देखिए कोन सा है इसका सही answer हो जाएगा Denmark ठीक है Denmark जो है राष्टी जंडा अपनाने वाला पहला देश बना था option B आपका सही हो जाएगा अगला question है हर्गोविंद खुराना को किस वर्ष नोबेल पुरुषकर मिला था तो देखे किस वर्ष इसका सही answer हो जाेगा 1968 में option C आपका छही हो जाएगा ठीक है, हर्गोविंद खुराना को लाइक नहीं किया, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, जो साथी नया है चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर लेजएगा, अगला क्यूशन देखिए, सभी विश्व का फुटबॉल परतियुक्ता में भाग लेने वाला एक मातर देश कौन सा है, सभी विश्व का घखिए, अगला क्यूशन है, सभी आंशर का अमेरिका, अमेरिका देश का सब्से सुखा परतियस है, इसका नाम दिया गया है, ओप्चन डी आपका, सही होगा, नेक्स देखिए, बुल्फ हाइटिंग, किस देश का राष्टि खेल है, तो देखिए, किस दिसका है, सपेन देश का, उप्शन C आपका स्वेज़ेगा, ठीक है, बुल फाइटिंग, एक गेम है, जिसमें राष्टी खेल जो है, एक राष्टी खेल है, अचापेन देश का, ठीक है, याद रखीए, नेक्स देखें अगला क्यूशन है, सिक्ष्या को अनिवारिय बनाने वाला पहला दे पन, उप्शन C आपका स्वेज़ेगा, ठीक है, नेक्स देखी, फोर्ट विलियम का पर्थम अध्यक्स किसे बनाया काया था, फोर्ट विलियम का पहला अध्यक्स, देखीगा, सर चार्ल्स आयर को बनाया काया था, उप्शन A, सर चार्ल्स आयर आपका सही आनश्र होगा, 1928 में BCCI किस तापना की गी थी? Option B आपका सही होगा. Next देखी, पहला विशव कब फुटबॉल कब खेला गया था? देखी, कब खेला गया था? सही आंशर हो जाएगा 1930 में. तीक है, 1930 में पहला विशव कब फुटबॉल खेला गया था. Option C सही आंशर होगा. अगला क्यूशन, हिमाले मुख्य रूप से कितने समान अंतर सेडियों में विभगते हैं? सही आंशर होगा 3. Option A आपका सही हो जाएगा. अगला क्यूशन है, भारत का पर्थम ग्रवनर जर्रल कौन था? तो देखी, कौन था? सही आंशर होगा. लोर्ड विलियम बेंटिक. ठीक है, भारत के पहले ग्रवनर जर्रल थे, लोर्ड विलियम बेंटिक. Option C आपका सही हो जाएगा. Next देखी. किस अनुशेद के तहाइद कहा गया कि संकी सक्ती राष्टपती में नहीत होगी? Option D आपका सही होगा. अनुशेद 53. Next देखी. भारत में कमपनी के अधिन पर्थम ग्रवनर जर्रल कोन हुआ है? तो देखी कौन थे? सही आंशर होगा. वारेन हेस्टिक्स. कमपनी के अधिन थे और पहले ग्रवनर जर्रल थे वारेन हेस्टिक्स. Option A आपका सही होगा. अगला क्यूशन है. इरान का नेपोलिन किसे कहा जाता है? इरान का नेपोलिन कहा गया है नादिर्शा को. Option B आपका सही होगा. नादिर्शा. अगला क्यूशन है. भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर सरोज नेले में अपील कर सकता है ठीक है? मूल अधिकारों का हनन होने पर आर्टिकल 32 के तैट अपील कर सकता है सरोज नेले में next देखी भारत का नागरिक मूल अधिकार का हनन होने पर ये repeat हो रहा है friends तो इसका question का वही answer होगा ठीक है तो अगला question की तरफ चलते हैं देखी भारत का सबसी बड़ा गिर्जागर कौन सा है भारत का सबसी बड़ा गिर्जागर है देखेगा कौन सा St. Cathedral option D आपका से जगा St. Cathedral आपका right answer next देखी tungsten का गलनांक लगभग कितना होते है तो देखे कितना 3500 degree Celsius option B जो है वो आपका सही हो जाएगा next देखी मानवश्री का सिरवाधिक कोलिस्टोल बनाने वाला स्थान कोंसा है मानवश्री का सबसे अधिक कोलिस्टोल बनाने वाला स्थान है कोंसा यकरित option D आपका से जगा यकरित के अंदर सबसे दिक कोलिस्टोल बनता है अगला question है राष्ट्रिये आपात किसमें किस अनुछेद में दी गई सों दरता समाप्त हो जाती है तो देखे सही answer होगा अनुछेद 19 option C आपका सही हो जाएगा next है अगला question देखीगा नाटो की स्थापना कब की गई थी तो देखी नाटो की स्थापना हुई थी 4 अप्रेल 1949 नाटो की स्थापना की गई option A आपका सही होगा नेक्स देखी, देश का पहला विधुद सनियंतर की स्थापना कब हुई थी? देश के पहले विधुद सनियंतर की स्थापना हुई थी कब? 1979 में ओप्शन D आपका सेज़ेगा 1969 अगला क्यूशन है, दक्षिन भार्त की सबसे उची चोटी कौन सी है? अनाई मुदी, ओप्शन A आपका सेज़ेगा अनाई मुदी आपके राइट आंसर अगला क्यूशन देखीगा बिना ताज का बादचा किसे कहा जाते है? बहुत अच्छा क्यूशन है, सही आंसर होगा सुरेंदरनाथ बनर जी को बिना ताज का बादचा का गया है, ओप्शन C आपका सही होजएगा सुरेंदरनाथ बनर जी नेक्स देखी कोलकात्ता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना गभु थी, सत्रेसो छुएत्र में, ओप्शन ए, आपका सही हूगा, अगला क्यूशन, पोंग बांद किस नधी पर है, व्यास नधी पर, ओप्शन C आपका सिवज़ेगा Next देखे, थीन बांद किस नधी पर है, देखेगा, रावी नधी पर, ओप्शन B आपका सिवज़ेगा, रावी नधी अगला क्यूशन है, माप तोल की दस्मलोव परणाली किस देश की देन है? माप तोल की दस्मलोव परणाली जो है, वो देन है, फ्रांस की ओप्शन D आपका से ज़िएगा, फ्रांस नेक्स दीखी विश्व में स्रव पर्थम आर्थिक नियोजन की शुरुवात किस देश से की गई? आर्थिक नियोजन की शुरुवात किस देश से की गई थी? सोवियत रूस से ओप्शन A आपका से हुआ सोवियत रूस आज का आखरी क्यूशन पर्थम वित आयो का गठन कब किया गया पर्थम वित आयो का गठन देखिए कब किया कै था 1951 में किया गया option भी आपका सही हो जएका 1951 में पर्थम वित आयो का गठन किया गया था question complete उसके है I hope आपको question अच्छे लगे हो तो please video को like जरू करेंगे एक एक like आपका important है आपके एक like से आपकर 10 पचों तक भी वीडियो पहुचेगी वो भी यहाँ पर जोड़ सकेंगे और अपने एक चाम की अच्छे से तियारी कर सकेंगे तो please video को like, share जरू करेंगे और जो भी नया है चैनल को subscribe जरू कलेजी का, subscribe के बाद में बैल आइकन को ओन करना बिल्कुल ने भूली तो मिलते हैं अगली वीडियो में तर तक goodbye, take care, जै हिंद, जै भारत, बंदे मात्रव